हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूँ, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूँगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फ़ोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो आप हमें WhatsApp के ज़रिए, सिगनल के ज़रिए या फिर टेलीग्राम के ज़रिए मैसेज सेंड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायरिश शेप में नज़र आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स को चेक किया जाए तो आप यहाँ पर देख सकते हैं फिंगर्स काफ़ी थिक हैं, बहुत अच्छी लंबाई में नज़र आ रही हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं सभी फिंगर्स के बीच में कुछ हल्के गैप्स बनते हुए, कुछ इस तरह के गैप्स आपको सभी फिंगर्स की नॉर्मल सेटिंग में नजर आएंगे, जिसकी वजह से नेटिव काफ़ी इंडिपेंडेंट स्वभाव का रहता है। और साथ ही साथ आप यहाँ पर देखेंगे फिंगर्स काफ़ी थिक नज़र आ रही हैं, जिस वजह से काफ़ी अच्छी एनर्जी एंड स्टेमिना नेटिव के भीतर रहता है। लंबाई की बात की जाए तो आप यहाँ पर देखेंगे इनकी तर्जनी उंगली काफ़ी अच्छी लेंथ में है, बिल्कुल स्ट्रेट है, अच्छी थिकनेस यहाँ पर आप इस फिंगर की देख पाएंगे, जिसकी वजह से नेटिव काफ़ी नॉलेजेबल टाइप की पर्सनैलिटी रहती है नेटिव की। और ऐसे व्यक्ति दूसरों को रास्ता दिखाने वाले होते हैं, एक स्पिरिचुअल टाइप की नेचर ऐसे नेटिव की रहती है, एक ज्ञानवान पर्सनैलिटी देखी जा सकती है। अगर हम शनि की बात करें तो बिल्कुल स्ट्रेट और बहुत अच्छी लंबाई में शनि फिंगर आपको यहाँ पर नजर आएगी। जिन लोगों की शनि फिंगर स्ट्रांग रहती है ऐसे व्यक्ति बहुत मेहनती होते हैं, एक डिसिप्लिन्ड पर्सनैलिटी, अनुशासन प्रिय और न्यायप्रिय टाइप की नेचर ऐसे व्यक्ति की रहती है। और अपनी इन्हीं खूबियों की वजह से जीवन में बहुत अच्छी तरक्की कर पाने में ऐसे नेटिव कामयाब रहते हैं। अगर हम बात करें इनकी सूर्य फिंगर की तो यह फिंगर आप यहाँ पर देख पाएंगे बिल्कुल स्ट्रेट है। लेंथ में यह फिंगर देखा जाए तो आपको इनकी तर्जनी उंगली के लगभग इक्वल पहुंचती हुई नजर आएगी। इस तरह की लंबी सूर्य फिंगर का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव काफ़ी क्रिएटिव नेचर का रहेगा।
काफ़ी अच्छी आर्टिस्टिक क्वालिटीज ऐसे व्यक्ति के भीतर रहती हैं। साथ ही साथ ऐसे व्यक्ति बहुत अच्छा सोशल सर्कल बना पाने में भी कामयाब रहते हैं। जिन लोगों की सूर्य फिंगर बिल्कुल स्ट्रेट हो, अच्छी लंबाई में हो, ऐसे व्यक्ति थोड़े रिस्क टेकर भी होते हैं। जीवन में रिस्क लेने से नहीं घबराते और कई बार तो अपनी धन की इन्वेस्टमेंट्स के मामले में भी रिस्क लेने की रुचि इनके भीतर देखी जा सकती है। अपने धन को ये लोग कई बार ऐसी जगहों पर इन्वेस्ट करना पसंद करते हैं जहां पर लॉस की संभावनाएं भी हों, जैसे शेयर मार्केट है, क्रिप्टो करेंसीज हैं, म्यूचुअल फंड्स हैं, ऐसी चीज़ों में भी इनकी रुचि अधिक देखी जा सकती है। बात करते हैं इनकी मरकरी फिंगर की। आप यहाँ पर देखेंगे मरकरी फिंगर की लेंथ काफ़ी अच्छी है, लेकिन यह फिंगर आपको लो सेट होती हुई नजर आएगी। अगर हम यहाँ से एक लाइन ड्रॉ करते हैं तो कुछ इस तरह की एक रेखा बनकर सामने आती हुई, जिसमें आप देखेंगे यह फिंगर थोड़ा नीचे से शुरू हो रही है, जबकि बाकी की फिंगर जैसे सूर्य फिंगर, शनि फिंगर और बृहस्पति तीनों काफी हाई सेट हैं। मरकरी फिंगर का लो सेट होना नेटिव को थोड़ी शाई नेचर देता है, लेकिन अगर हम इस फिंगर की लंबाई की बात करें तो बहुत अच्छी लंबाई है, बिल्कुल स्ट्रेट फिंगर है। इस तरह की मरकरी फिंगर नेटिव को बहुत अच्छे कम्युनिकेशन स्किल्स भी देती है। ऐसे व्यक्ति की कैलकुलेशंस करने की क्षमता काफ़ी अच्छी रहती है, बिजनेस एक्यूमेन स्ट्रांग रहता है। जब भी मरकरी फिंगर और सूर्य फिंगर के बीच में अच्छा गैप हो तो ऐसे व्यक्ति काफ़ी इंडिपेंडेंट स्वभाव के होते हैं। ऐसे नेटिव थोड़े जिद्दी नेचर के भी होते हैं, जो काम करने की ठान लेते हैं उसको कर कर ही दम लेते हैं। यहाँ पर कुछ इस तरह की इनकी नेचर इनकी फिंगर्स के द्वारा हम देख पा रहे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, चेक करते हैं इनके माउंट्स को, उसके बाद हम चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को भी। सबसे पहले बात कर लेते हैं इनके गुरु पर्वत की। आप यहाँ पर देखेंगे गुरु पर्वत का जो एरिया है आपको काफी उभरा हुआ नजर आएगा। यहाँ पर बहुत अच्छा क्रॉस का चिन्ह बनता हुआ भी आप देख पाएंगे। इस तरह का क्रॉस का चिन्ह सिर्फ यही वो माउंट है जहां पर सबसे अच्छा माना जाता है। जिन लोगों के गुरु माउंट के ऊपर ऐसा क्रॉस का चिन्ह हो, ऐसे व्यक्ति ज्ञानवान होते हैं, स्पिरिचुअल माइंडेड होते हैं। साथ ही साथ आपको कुछ और चिन्ह भी इनके हाथ में नजर आएंगे, जैसे यहाँ पर कुछ ऐसी रेखाओं से एक अधूरा गुरु वलय बन रहा है। गुरु वलय व्यक्ति को थोड़ी वैराग्य की भावना जरूर देता है, लेकिन ऐसे व्यक्ति समाज में 40 वर्ष की एज के बाद काफ़ी अच्छी अपनी पहचान बना पाते हैं, काफ़ी अच्छा मान सम्मान इनको सोसाइटी में ज़रूर मिलता है। हाथ में ऐसा क्रॉस का साइन हो तो ऐसे व्यक्ति को जीवन में काफ़ी अच्छा धन भी मिलता है और काफ़ी अच्छा मान सम्मान सोसाइटी में इस तरह के चिन्ह हथेली में गुरु पर्वत पर होने की वजह से नेटिव को मिलते हैं। यहाँ पर इनके अंगूठे के ऊपर आप देख पाओगे इस एरिया में एक यव का चिन्ह बन रहा है। इस चिन्ह को बुद्धाजाई का चिन्ह भी कहा जाता है। जिन लोगों के अंगूठे के इस पोर्शन पर ऐसा आँख जैसा चिन्ह बने, ऐसे व्यक्ति की छठी इंद्रिय क्रिया रहती है। आने वाली घटनाओं का पूर्व अनुमान पूर्वाभास ऐसे व्यक्ति को बखूबी हो जाता है। ऐसे व्यक्ति अगर इनके साथ कुछ अच्छा या बुरा होने वाला हो या इनके किसी मित्र या रिलेटिव के साथ कुछ भी अच्छा या बुरा होने वाला हो, उसका पहले से ही पूर्व अनुमान लगा सकते हैं, पूर्वाभास इनको हो जाता है। कुछ इस तरह इस तरह के काफ़ी लकी साइन इनके हाथ में गुरु पर्वत और अंगूठे के ऊपर आप देख पाएंगे। बात करते हैं इनके शनि की। शनि का एरिया हल्का सा दबता हुआ नजर आ रहा है और जिन लोगों का शनि माउंट दब रहा हो, ऐसे व्यक्ति को जीवन में मेहनत अधिक करनी पड़ती है, अपने कंफर्ट जोन से निकलकर ऐसे व्यक्ति को काम करना पड़ता है। अगर हाथ में लंबी शनि रेखा हो तब यह जो मेहनत है थोड़ी सी कम हो सकती है, लेकिन यहाँ पर इनकी शनि रेखा में भी हमें कुछ वीकनेस नजर आ रही है, आपको दिखाना चाहूंगा। यह जो इनके हाथ में भाग्य रेखा है कुछ इस तरह से चलती हुई आपको नजर आएगी। बीच-बीच में इसमें आपको कुछ ब्रेक्स होती हुई, कुछ ओवरलैपिंग्स होती हुई आप देख पाएंगे। कुछ इस तरह से यह रेखा बीच में आपको कई जगह से ओवरलैप होकर आगे बढ़ती हुई नजर आएगी, जिस वजह से जीवन में काफी सारे अप्स एंड डाउन्स नेटिव को देखने को मिलते हैं। और शनि माउंट अगर दब रहा हो तो अपने कंफर्ट जोन से निकलकर ऐसे व्यक्ति को काम करना पड़ सकता है। अगर यह रेखा हाथ में मौजूद हो, इसका होना भी नेटिव के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। भले ही जीवन में उतार चढ़ाव तो रहेंगे, लेकिन इन सब चीज़ों के बावजूद भी ऐसे नेटिव काफ़ी अच्छी तरक्की अपने जीवन में कर पाते हैं। इन लोगों के हाथ में यह रेखा कुछ इस तरह से होती है कि बिना रुके यहाँ तक पहुंच जाए, जैसे मैंने अभी ड्रॉ की है। अगर ऐसी रेखा हाथ में हो तो ऐसे व्यक्ति को बहुत अधिक मेहनत जीवन में नहीं करनी पड़ती। यहाँ पर इनके सूर्य पर्वत को देखा जाए, यह माउंट हल्का सा दबता हुआ नजर आ रहा है और सूर्य माउंट का दबना जीवन में यश को कम करता है। ऐसा व्यक्ति दूसरों के लिए कितना भी काम कर ले, दूसरों की कितनी भी मदद कर ले, बदले में कोई एप्रिसिएशन, कोई रिवार्ड नहीं मिल पाता, जिसे हम यश की कमी कहते हैं। लंबी सूर्य रेखा का यहाँ पर अभाव है और जिन लोगों के हाथ में सूर्य रेखा मौजूद हो, जैसे कोई रेखा यहाँ से शुरू होकर यहाँ तक पहुंच जाए, ऐसे व्यक्ति को छोटी एज से ही नेम एंड फेम मिलना शुरू हो जाता है। जब यह माउंट दब रहा हो और हाथ में सूर्य रेखा अच्छी लंबाई में ना हो तो नेटिव को बहुत ज़्यादा यश अपने जीवन में नहीं मिल पाता।
आप यहाँ पर देखेंगे कुछ आड़ी रेखाएँ आपको इस तरह से बनती नजर आएँगी। यह जो एक फॉर्मेशन बन रही है इसको गर्डल ऑफ वीनस की पार्शियल फॉर्मेशन कहा जाता है। अगर कंप्लीट गर्डल ऑफ वीनस हो तो वो इस तरह से बनता है, यहाँ से एक रेखा शुरू होती है और इस तरह से एक अर्ध चंद्रमा की आकृति बना देती है। इस तरह का गर्डल ऑफ वीनस जिन लोगों के हाथ में कंप्लीट बनता हो ऐसे व्यक्ति बहुत लकी होते हैं, ऐसे व्यक्ति बहुत अच्छे आर्टिस्ट हो सकते हैं। यहाँ पर यह अधूरा बन रहा है जिस वजह से इसके बहुत ज़्यादा फायदे नेटिव को नहीं मिल पाते, जबकि अधूरा गर्डल ऑफ वीनस हाथ में बनने से नेटिव को मूड स्विंग्स की दिक्कत हो सकती है, मूडी टाइप की नेचर ऐसे व्यक्ति की आपको देखने को मिल सकती है। अगर हम इनके बुध पर्वत की बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे बुध पर्वत भले ही लो सेट है लेकिन यह एरिया आपको उभरा हुआ नजर आएगा। इस माउंट के ऊपर कुछ खड़ी रेखाएँ भी मौजूद हैं जिन्हें हम हीलिंग लाइंस कहते हैं। जिन लोगों के बुध पर्वत पर ऐसी रेखाएँ होती हैं ऐसे व्यक्ति दूसरों की मदद करने वाले होते हैं, किसी न किसी तरह से दूसरों की हेल्प करते रहना इनकी रुचि में शामिल होता है। अपने शब्दों से, अपने कर्मों से, अपनी सलाह या कंसल्टेशन से लोगों की प्रॉब्लम्स को दूर करने की काबिलियत इनके भीतर रहती है। काफ़ी अच्छा बिजनेस एक्यूमेन भी ऐसे व्यक्ति का देखा जा सकता है। अगर हम इनकी मेजर लाइंस की बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे यह इनकी हार्ट लाइन है। कुछ इस तरह से यह रेखा आगे बढ़कर एक वी टाइप का सिंबल गुरु पर्वत के ऊपर चलकर बनाती हुई आपको नजर आएगी। इस तरह के साइन को विष्णु चिन्ह कहा जाता है। जिन लोगों के हाथ में ऐसा विष्णु चिन्ह बनता है ऐसे व्यक्ति अपने जीवन में बहुत अच्छी तरक्की जरूर कर पाते हैं, लेकिन यह तरक्की नेटिव को तभी हासिल होती है जब ऐसा व्यक्ति ईमानदारी के रास्ते पर चले, कोई भी बेईमानी का काम ना करे। अगर ऐसा व्यक्ति जिसके हाथ पर विष्णु चिन्ह हो गलत रास्ते पर चलकर बेईमानी से धन कमाने की कोशिश करने लगे तो जीवन में बड़ी दिक्कतें आ सकती हैं और तरक्की रुक सकती है। इसलिए जिनके हाथ पर भी यह चिन्ह बनता है उन्हें हमेशा यही सजेस्ट करता हूं कि ईमानदारी का रास्ता कभी ना छोड़ें, ताकि आपके जीवन में आपको ज़्यादा दिक्कतें सहन ना करनी पड़े। ओवरऑल इनकी जो हार्ट लाइन है यह काफ़ी शैलो है, काफ़ी चौड़ाई में नज़र आ रही है। हार्ट लाइन के नीचे की तरफ निकलने वाली डाउनवर्ड ब्रांचेस भी मौजूद हैं, जिसकी वजह से इमोशनल सेटबैक्स जीवन में रहते हैं और ऐसी ब्रांचेस हाथ में होना नेटिव को हार्ट से संबंधित दिक्कतें मिडिल एज के बाद दे सकती हैं। ब्लड प्रेशर जैसी प्रॉब्लम, कोलेस्ट्रॉल या थायराइड जैसी दिक्कतें नेटिव को अपने जीवन में आ सकती हैं। अगर हम इनकी माइंड लाइन की बात करें तो काफ़ी अच्छी लंबाई में इनकी मस्तिष्क रेखा आप देख पाएंगे। यहाँ से शुरू होने वाली यह रेखा लगभग हथेली के दूसरी छोर तक पहुंचती हुई हल्का झुकाव लास्ट में चलकर इस रेखा में आपको देखने को मिलेगा, जिस वजह से थोड़ी ओवर थिंकिंग रह सकती है, लेकिन ओवरऑल काफ़ी अच्छी मस्तिष्क रेखा है। इस तरह की माइंड लाइन का होना नेटिव को बहुत अच्छी मेमोरी देता है। साथ ही साथ ऐसे व्यक्ति जिनके हाथ में लंबी मस्तिष्क रेखा होती है, ऐसे व्यक्ति का बिजनेस एक्यूमेन भी काफ़ी स्ट्रांग देखा जा सकता है। यहाँ पर कुछ बारीक रेखाएं, यह रेखाएं जिन्हें हम मरकरी लाइंस कहते हैं, हाथ में मौजूद होती हैं, तो नेटिव का बिजनेस एक्यूमेन यह भी स्ट्रांग करती हैं। लेकिन ब्रोकन लाइंस होने की वजह से डाइजेस्टिव सिस्टम से जुड़ी दिक्कतें भी नेटिव को अपने जीवन में फेस करनी पड़ सकती हैं। अगर हम बात करें इनकी लाइन ऑफ लाइफ की, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं लाइफ लाइन यहाँ से शुरू होकर कुछ इस तरह से बिल्कुल हथेली के नीचे तक पहुंचती हुई आपको नजर आएगी। इस तरह की लंबी लाइफ लाइन का होना इंडिकेट करता है नेटिव की एज काफ़ी लंबी रहेगी, लगभग 75 से लेकर 80 के आसपास की एज को ऐसा व्यक्ति इंजॉय करता है। यहाँ पर हार्ट लाइन की थोड़ी शैलोनेस होने से कुछ दिक्कतें माइनर हेल्थ इश्यूज नेटिव को आ सकते हैं, लेकिन कोई बड़ी प्रॉब्लम यहाँ पर नजर नहीं आ रही। जीवन रेखा से कुछ ऐसी रेखाएं निकलकर बाहर की तरफ चलती हुई नजर आएंगी, जिस वजह से लंबी दूरी की यात्राएं करने का मौका व्यक्ति को मिलता है। यहाँ पर आकर एक फिश जैसी आकृति इन रेखाओं की हेल्प से बनती हुई, जिसकी वजह से नेटिव को जीवन में कई बार अचानक धन लाभ होते हैं। ऐसा चिन्ह जब हथेली में केतु माउंट के ऊपर बन रहा हो तो नेटिव को कई बार इंश्योरेंस या इनहेरिटेंस से धन मिल सकता है। ऐसे व्यक्ति को लॉटरी या शेयर मार्केट जैसी चीज़ों से भी कई बार धन की प्राप्ति होती है। जीवन में कई बार सडन वेल्थ गेन्स होने की संभावनाओं को इस तरह की रेखा दर्शाती है। अगर हम इनके शुक्र पर्वत की बात करें तो यह एरिया आपको काफ़ी उभरा हुआ नजर आएगा। उभरा हुआ शुक्र पर्वत जिन लोगों की हथेली में होता है, ऐसे व्यक्ति के जीवन में हर तरह की सुख सुविधाएं रहती हैं। लेकिन इस माउंट के ऊपर काफ़ी सारी बारीक रेखाएं आपको इस तरह की रेखाएं नजर आएंगी, जिसकी वजह से नेटिव को कुछ ना कुछ चिंताएं परिवार की तरफ से मिलती रहती हैं। ऐसे व्यक्ति जिनके शुक्र पर्वत पे काफ़ी रेखाएं मौजूद होती हैं, इन्हें, इन रेखाओं को हम वरी लाइंस कहते हैं और इनकी वजह से नेटिव को अपनी मैरिड लाइफ में भी कुछ ना कुछ दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। अगर हम चंद्र पर्वत की बात करें, आप देखेंगे यह एरिया चंद्र का एरिया है, यहाँ से आपको काफ़ी सारी ऐसी रेखाएं नजर आएंगी, जिसकी वजह से जीवन में लॉन्ग डिस्टेंस और शॉर्ट डिस्टेंस दोनों तरह के ट्रैवल रहने की संभावनाएं रहती हैं। विदेश यात्राएं करने का मौका भी नेटिव को ज़रूर मिलता है और इस तरह की रेखाएं होने से नेटिव को थोड़ी एंग्जाइटी की दिक्कत भी हो सकती है। चंद्र पर्वत के ऊपर जितनी अधिक रेखाएं हों उतनी ज़्यादा एंग्जाइटी का सामना नेटिव को अपने जीवन में करना पड़ सकता है। तो दोस्तों ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊँ, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।